नमस्ते, मैं डॉक्टर नैन्सी भारद्वाज हिमानी शर्मा के साथ school of public health AIIMS Jodhpur की तरफ से आज आपको मास्क के सही पहनने और उतारने की प्रक्रिया के बारे में बताऊंगी। आजकल मास्क का बहुत प्रयोग हो रहा है तो उसके फुल प्रोटेक्शन के लिए यह बहुत आवश्यक है कि मास्क को सही तरीके से पहना जाए और उतारा जाए। मास्क को छूने से पहले इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपके हाथ एकदम साफ और सुरक्षित हों। ऐसा करने के लिए आप साबुन पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं या हैंड सैनिटाइज़र से अपने हाथों को साफ़ कर सकते हैं। इन्होंने अपने हाथों को सैनिटाइज़ कर लिया है तो ये मास्क को छू सकते हैं। मास्क को उठाते समय इस चीज़ का ध्यान रखें कि मास्क को हमेशा कोने की तरफ से उठाएं, ना कि आगे की तरफ से या बीच की तरफ से। उसके बाद मास्क की जांच कर लें कि मास्क कहीं से कटा फटा तो नहीं है। मास्क के दो भाग होते हैं, एक ऊपरी भाग जिसमें सफ़ेद रंग की मेटल की पट्टी होती है जो नाक पर फिक्स करी जाती है, और एक नीचे का भाग जिसमें कोई पट्टी नहीं होती है। उसके बाद मास्क की दो सतह होती है, एक आगे की सतह जो नीली होती है और एक पीछे की सतह जो सफ़ेद होती है, जो हमारे नाक और मुंह को कवर करती है। अब हम मास्क को पहनेंगे और पीछे की ओर डोरी को ले जाकर कसकर बांधेंगे। इसके बाद इसको आगे से नाक पे पिंच करके फिक्स कर लेंगे। उसके बाद नीचे की ओर खींचते हुए मुंह और नाक को कवर करते हुए पीछे की ओर ऊपर ले जाकर बांधेंगे। उसके बाद हम इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे कि कोई गैप तो क्रिएट नहीं हो रहा है मास्क के पीछे और ऊपर की तरफ। उसके बाद हम मास्क को कभी इधर उधर छुएंगे नहीं और मास्क को केवल आठ घंटे के लिए ही पहनेंगे, या फिर अगर आपका मास्क गीला हो जाता है छींकने के कारण या पसीने के कारण तो तुरंत उसको बदल देंगे। अब है मास्क को उतारने की प्रक्रिया। मास्क को उतारने के लिए पीछे से उसकी डोरी की तरफ से ही उसको उतारे, हमेशा आगे की तरफ से खींचकर ना उतारे। मास्क को उतारकर उसको ढक्कन वाले डस्टबिन में ही फेंके और उसके बाद अपने हाथों को साफ कर लें। Thank you.